नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप बिहार के हैं और आप अभी तक बेरोजगार हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी भर्ती आ गई है। जी हां दोस्तों, बिहार सरकार ने bihar police constable की इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर बम्पर भर्ती का ऐलान कर दिया है। हम आपको इस vacancy के बारे में सभी प्रकार की जानकारी देंगे, जैसे यह फॉर्म कब से कब तक भरा जाएगा, इसमें आपकी उम्र सीमा क्या रहेगी, आवेदन शुल्क क्या लगेगा, सैलरी आपको कितना मिलेगा और योग्यता क्या रहेगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं सीटों की। तो bihar police ने इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर बहाली निकाली है, जिसमें जनरल के लिए पचासी सौ छप्पन पद हैं, ई डब्ल्यू एस के लिए इक्कीस सौ चालीस पद हैं, बी सी के लिए पच्चीस सौ सत्तर पद हैं, ई बी सी के लिए अड़तीस सौ बयालीस पद हैं, बी सी फीमेल के लिए छः सौ पचपन पद हैं, एस सी के लिए चौंतीस सौ पद हैं और एस टी के लिए दो सौ अट्ठाईस पद हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि यह फॉर्म आप कब से कब तक भर सकते हैं। तो इसका अप्लाई डेट है 20 जून 2023 से शुरू है और इसका लास्ट डेट 20 जुलाई 2023 है। अब हम बात करते हैं अप्लीकेशन फ़ी की। तो general, E W S, B C, E B C male candidate को छः सौ पचहत्तर रुपये आवेदन शुल्क देना होगा एवं general, E W S, B C, E B C female candidate को एक सौ अस्सी रुपये आवेदन शुल्क देना होगा और S C, S T male और फीमेल कैंडिडेट को भी एक सौ अस्सी रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देना होगा। पेमेंट आप ऑनलाइन मोड से कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि एज लिमिट क्या रहेगा। तो general, E W S male female candidate के लिए 18 से 25 वर्ष एवं B C, E B C male candidate के लिए 18 से 27 वर्ष एवं B C, E B C female candidate के लिए 18 से 28 वर्ष और S C, S T male and female के लिए 18 से 30 वर्ष एज लिमिट रहेगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं योग्यता की। तो दोस्तों, bihar police constable का फॉर्म भरने के लिए आपकी योग्यता टेन प्लस टू होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि आपकी फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या रहेगी। तो जनरल बीसी मेल के लिए हाइट एक सौ पैंसठ सी एम होनी चाहिए, वहीं ऑल फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ पचपन सेमी होनी चाहिए। E B C, S C, S T के लिए एक सौ साठ सेमी हाइट होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म को भर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि चेस्ट कितनी होनी चाहिए। तो जनरल बीसी ईबीसी के लिए इक्यासी से छियासी सीएम होनी चाहिए और एससी एसटी को उनासी से चौरासी सीएम होनी चाहिए। दोस्तों, बात करते हैं कि इसमें रनिंग कितना किलोमीटर का होगा। तो दोस्तों, मेल के लिए एक पॉइंट छः किलोमीटर छः मिनट में पूरा करना होगा और फीमेल के लिए एक किलोमीटर पाँच मिनट में पूरा करना होगा। दोस्तों, मेल कैंडिडेट के लिए गोला फेंक सोलह पाउंड का सोलह फीट फेंकना होगा और फीमेल कैंडिडेट को बारह पाउंड का बारह फीट गोला फेंकना होगा। दोस्तों, हाई जंप मेल के लिए चार फीट है और फीमेल के लिए तीन फीट रखा गया है। लिखित परीक्षा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की दसवीं के समकक्ष होगा। लिखित परीक्षा में आपको कम से कम तीस परसेंट के ऊपर अंक लाने होंगे। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप देखते रहें हमारे चैनल को। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।